Hello students, welcome to our page. अगर आप हमारे पेज पे नए हैं तो प्लीज़ हमारा पेज लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपने अभी तक इसे लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, यानी कि आप हमारे अपडेट्स जो है वो डेली आपको मिलते रहेंगे। अगले लेक्चर के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, Class 7 Science का chapter number 3 fibre to fabric, ठीक है। ये इंट्रोडक्टरी वीडियो रहेगा, इसके बाद हम इसका डीप स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे fibre to fabric यानी कि ये दोनों वर्ड आपके फैमिलियर है, जो पिछले स्टैंडर्ड में आपने क्या किया है, स्टडी किया है, ठीक है। पिछले स्टैंडर्ड यानी क्लास 6 में आपने इसके बारे में बहुत सारा स्टडी किया है, ठीक है। किसके बारे में आपने स्टडी किया है? फाइबर्स के बारे में आपने बहुत सारा क्या किया है, स्टडी किया हुआ है, ठीक है। तो ये फाइबर वर्ड जो है वो आपका फैमिलियर है, तो इसके बारे में आपने स्टडी किया हुआ है, ठीक है। तो ये फाइबर जो है वो कहाँ से मिलता है? प्लांट्स से मिलता है, यानी कि जो हमारे सराउंडिंग में प्लांट्स प्रेजेंट है, झाड़ियाँ प्रेजेंट है, उस झाड़ियों में से या उन पेड़ों में से हमें क्या मिलता है, ये फाइबर मिलता है, जो आपने प्रीवियस ईयर में क्या किया है, स्टडी किया है, ठीक है। तो maximum amount of fibres can be obtained from plants, so this a natural fibre, okay. और इसके अलावा आपने ये भी स्टडी किया है कि जो वुल या सिल्क है, ये दो फाइबर्स है, एक डिफरेंट टाइप के फाइबर्स रहते हैं, वुल और सिल्क, ये दो अलग-अलग तरह के फाइबर्स होते हैं जो हमें कहाँ से मिलते हैं, प्राणियों से मिलते हैं, यानी कि जो डिफरेंट animals है उन animals से हमें क्या मिलता है, ये वूल और सिल्क मिलता है। ये भी हमने क्या किया है, प्रीवियस ईयर में स्टडी किया है, यानी कि क्लास 6 में हमने क्या किया है, ये स्टडी किया हुआ है, ठीक है। तो वूल कहाँ से मिलता है <clears throat> वो भी हमने स्टडी किया है। तो बेसिकली वूल हमें कैसे मिलता है, यहाँ पे वूल जो है वो कहाँ से मिलने वाला है, शीप से, यानी कि भेड़ से मिलता है। वो तो आपको पता है, ये जनरल नॉलेज है कि सबको पता है कि भेड़ से हमें क्या मिलता है, ये जो कि वूल जो है वो मिलता है। फ्लीस, फ्लीस यानी कि क्या, उसके बाल, उन बालों से क्या मिलता है हमें, ये वूल मिलता है, या फिर याक से भी वो हमें मिल जाता है, ठीक है। अब इस चैप्टर में जो है हमें टोटली एनिमल फाइबर्स के बारे में स्टडी करना है, यानी कि पिछले साल में हमने क्या स्टडी किया था, जो कि प्लांट से हमें वूल मिलता है या प्लांट से जो भी फाइबर्स मिलते हैं वो हमने स्टडी किए। लेकिन इस साल हमें क्या स्टडी करना है, एनिमल फाइबर्स, जिसमें वूल और सिल्क के बारे में हमें क्या करना है, स्टडी करना है। तो इस ईयर में हमें टोटली वूल और सिल्क, ये जो दो, दो एनिमल फाइबर्स है उसके बारे में हमें क्या करना है, स्टडी करना है, ठीक है। तो प्लांट्स के बारे में हमने ऑलरेडी स्टडी किया है, अब हम स्टडी करने वाले हैं एनिमल फाइबर्स के बारे में, ठीक है। तो उसमें से पहला है वूल।
ठीक है, ये वर्ड आपको फैमिलियर है। ठीक है, तो वूल कहाँ से आता है? Wool comes from sheep, goat, yak and some other animals. यानी कि आ, कुछ animals है, उन animals के थ्रू हमें ये वूल्स क्या होता है, मिल जाता है। ठीक है, पहला एनिमल कौन सा है? शीप। ठीक है, शीप को आपने देखा है, उससे हमें वूल मिलता है। उसके अलावा गोट, ठीक है, एक्चुअली हमारे महाराष्ट्र में जो गोट है उससे हमें वूल नहीं मिलता है, दूसरे एरिया के वूल हो गोट्स जो है उनसे हमें क्या मिलता है, वूल मिलता रहता है। ठीक है, तो गोट भी एक दूसरा एनिमल है जिससे हमें वूल मिलता है। उसके अलावा याक है, याक से भी हमें वूल मिलता है। और कुछ अदर animals भी है। अदर animals यानी कि क्या, जैसे कि कैमल यानी कि ऊंट, उससे भी हमें क्या मिलता है, वूल मिलता रहता है। तो ये कुछ animals की लिस्ट यहाँ पे हमने की है कि जिनसे हमें वूल प्राप्त होता है। Wool comes from sheep, goat, yak and some other animals. Okay, उसके अलावा these wool yielding animals bear hair on the on their body, यानी कि जो भी animals इस वूल को कैरी करते हैं, यानी कि जिन animals से हमें ये वूल मिलता है, यानी कि वूल yielding animals को जो है वो उनके बॉडी पे क्या रहता है, बाल रहते हैं उनके, जो कि उनकी बॉडी है उसके ऊपर बियर हेयर रहते हैं। ठीक है, यानी कि एक जाड़ी परत रहती है, बालों की जाड़ी परत वहाँ पे क्या होती है, प्रेजेंट होती है, और उससे ही हमें क्या मिलता है, एक्चुअली वूल मिलता रहता है। ठीक है, अब इन animals को ये बाल क्यों दिए होते हैं? क्योंकि इन बालों के बीच में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हवा क्या होती है, लॉक हो जाती है। So hair trap a lots of air, यानी कि इन बालों में बहुत सारी हवा क्या हो जाती है, ट्रैप हो जाती है। और हमें पता है कि एयर जो है यानी कि हवा जो है वो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है, यानी कि इसमें से जो हीट है वो फ्लो होती है जी नहीं, यानी कि air is a poor conductor of heat. ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो animals क्या करते हैं, यूज़ करते हैं, जिसके कारण वो एनिमल जो है वो गर्म रहते हैं, यानी कि उन्हें ठंड नहीं लगती, उन, उनका ठंड से क्या हो जाता है, बचाव हो जाता है, क्योंकि उनके बालों में क्या होती है, बहुत ज़्यादा हवा क्या होती है, अटक जाती है, लॉक हो जाती है, जिसके कारण उन्हें ठंड नहीं महसूस होती, क्योंकि जो हवा है वो हीट का क्या है, बैड कंडक्टर है या पुअर कंडक्टर है, ज़्यादा हीट उसमें से पास होती नहीं है। ठीक है, और ये जो वूल है इन्हीं बालों से क्या किया जाता है, ऑब्टेन किया जाता है, उन्हीं से प्राप्त किया जाता है। यानी कि ये जो बाल है उन्हें ठंड से बचा के रखते हैं, उन्हीं बालों से क्या किया जाता है, वूल ऑब्टेन किया जाता है। और ये वूल जो है हम भी किस लिए यूज़ करते हैं, ठंड से बचने के लिए। क्यों? क्योंकि जो पर्पज़ उन एनिमल्स का है वही पर्पज़ हमारा भी है कि ठंड से बचने के लिए वो, वो वूल जो है वो हम क्या करते हैं, उन एनिमल्स से एक्वायर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी फ्लीस होता है, यानी कि जो स्किन होती है शीप की या हर एक एनिमल की जो स्किन होती है, वहाँ पे दो तरह के फाइबर्स क्या होते हैं, हमें ऑब्टेन होते हैं। तो उसमें से जो पहला फाइबर है वो है द कोर्स बियर्ड हेयर, यानी कि, अ, हम इसे कहेंगे कि बेहद ही, अ, हार्ड बाल होते हैं, यानी कि वो जो बाल है वो बहुत ही हार्ड होते हैं। अब ये हार्ड कोर्स बियर्ड हेयर और जो सॉफ्ट हेयर है उसका डिफरेंस अगर आपको पता करना है तो एक छोटा सा आपको ट्रिक करना होगा या छोटी सी एक्टिविटी आपको करनी होगी। अ, अगर आप आपके एक हाथ से जो आपका हैंड है उससे दूसरे हाथ के ऊपर जो छोटे-छोटे बाल रहते हैं उनके ऊपर अगर आप हाथ रखेंगे और उन बालों को महसूस करने का, अ, ट्राई कीजिए। और उसके अलावा दूसरा वे है कि आपके जो सर के ऊपर बाल है, यानी कि आपके, अ, हेयर्स है, सर के ऊपर जो बाल है उसके ऊपर आप हाथ रखिए तो आपको इजीली उन दो हेयर्स में क्या होगा, फ़र्क मालूम हो जाएगा। तो आप अगर सर पे हाथ रखेंगे तो वो जो बाल है वो आपको थोड़े से हार्ड लगेंगे, ठीक है, यानी कि थोड़े से हार्ड वो महसूस होंगे। और अगर आप हाथ के ऊपर के जो बाल है उन पे अगर उसे सहलाएंगे तो वो क्या होंगे, बहुत ही सॉफ्ट होंगे, यानी कि मुलायम रहेंगे। तो ये दो टाइप के बाल जो है वो फ्लीस के ऊपर क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। कोर्स बियर्ड हेयर यानी कि बहुत ही हार्ड बाल और fine soft hair under the close skin, यानी कि, अ, the fine soft under hair close to the skin, यानी कि स्किन के एकदम पास में जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बाल होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दो टाइप के बाल जो है वो किसी भी वूल डिराइविंग जो वूल यील्डिंग एनिमल है उसके बॉडी के ऊपर क्या रहेंगे, दो टाइप के बाल प्रेजेंट रहेंगे, एक तो हार्ड बाल और दूसरे जो है बेहद ही सॉफ्ट स्किन जो रहती है या सॉफ्ट हेयर जो रहते हैं उस टाइप के बाल, ठीक है। तो इस तरह से वूल यील्डिंग animals के ऊपर यानी कि उनके बॉडी के ऊपर फ्लीस के अंडर ये दो टाइप के हेयर क्या रहते हैं, प्रेजेंट रहते हैं। अब हमें देखना है कि कौन से कौन से एनिमल्स जो हैं ये वूल हमें प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी कि ये वूल हमें किस किस एनिमल से मिल सकता है, ठीक है। Now several breeds of sheep are found in different parts of our country. However, the fleece of sheep is not the only source of wool. यानी कि ये हमारा वहम है या हमेशा हमें बताया जाता है कि भेड़ से ही हमें वूल मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है। सिर्फ भेड़ ही ऐसा एक एनिमल नहीं है कि जिसके थ्रू हमें ये वूल मिलता है। तो इसके अलावा बेहद सारे animals है जिनके ऊपर से हमें क्या मिलता है, वूल मिलता है। और ये जो animals है हमारे भारत के कोनों कोनों में बसे हुए हैं, यानी कि हर एक रीजन में हर एक तरह का एनिमल वहाँ पे क्या मिलता है हमें आ, मिल जाता है, ठीक है। तो रीजन वाइज हमारे जो देश है उसमें रीजन वाइज ये animals क्या होते हैं हमें आ, मिलते रहते हैं और उनसे वूल क्या होता है, प्राप्त होता रहता है, ठीक है। अगर आपको इन डिफरेंट animals के बारे में जानना है किस रीजन में कौन सा एनिमल है, तो आपके टेक्स्ट बुक में एक सेपरेट टेबल दिया हुआ है। उस टेबल में सभी तरह के जो animals है उसकी इंफॉर्मेशन आपको दी हुई है, तो उससे आप वो इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो आ, अगर कॉमनली अवेलेबल वूल देखेंगे तो वो कौन सा है, शिप का है, यानी कि भेड़ का वूल जो है वो ज़्यादातर मार्केट में क्या होता है, अवेलेबल होता है, इजीली मिलता है, चीप होता है, चीप यानी कि वो सस्ता होता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे शिप का जो डायग्राम है वो दिखाया हुआ है। शिप आपको पता होगी कैसी दिखती है, आप में आपने आपके आसपास के एरिया में देखी भी होगी। तो शिप का यहाँ पे डायग्राम या उसका पिक्चर आपको दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद याक भी है, ठीक है। मैंने पहले ही मेंशन किया है कि हमारे देश के कोने-कोने में अलग तरह के animals है, डिफरेंट पार्ट्स में डिफरेंट animals है, जिसके थ्रू हमें क्या मिलता है, वूल मिलता रहता है। तो एक दूसरा एनिमल कौन सा है, याक, ठीक है। वो भी एक तरह का वूल यील्डिंग ही है, wool yielding animal है, ठीक है। वो कहाँ पे पाया जाता है, तिब्बत और लद्दाख में, यानी कि तिब्बत और लद्दाख ये दो एरियाज है जहाँ पे सिर्फ ये याक क्या होते हैं, पाए जाते हैं, क्योंकि वो पहाड़ी इलाकों में रहते हैं, पहाड़ी और सर्द इलाकों में पाए जाते हैं, इसलिए वो कहाँ पे मिलते हैं हमें, तिब्बत और लद्दाख में ही मिलेंगे, ठीक है। उसका पिक्चर अगर आप देखेंगे यहाँ पे उसका पिक्चर दिया हुआ है याक, देखिए उसके ऊपर भी काफ़ी सारे बाल है, यानी कि एक जाड़ी परत है बाल की जो कि ऊल के लिए यूज़ की जाती है, ठीक है। उसके बाद अगला एनिमल है Angora wool is obtained from Angora goats, ठीक है। एक अंगोरा गोट्स यानी कि बकरी, बकरी है जिसके ऊपर से भी ये अंगोरा वूल नाम का वूल क्या होता है हमें एक्वायर होता है। और ये कहाँ पे पाया जाता है, it is found in hilly regions such as Jammu and Kashmir, यानी कि ये भी पहाड़ी इलाकों में ही पाया जाता है। और पहाड़ी इलाका ज़्यादातर कहाँ पर है, जम्मू और कश्मीर में है, तो वो वहाँ पे मिलता है। उसका पिक्चर अगर आप देखेंगे, देखिए यहाँ पे उसका पिक्चर दिया हुआ है, बकरी जैसा ही है, सिर्फ इसके बाल ज़्यादा घने हैं, जिसके कारण वो ऊल के लिए यूज़ किए जा सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये बकरी नहीं है, वो बकरी ही है, लेकिन थोड़ी सी अलग तरह की बकरी है जिसके ऊपर ज़्यादा बाल क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। और wool is also obtained from goat hair. The under fur of Kashmiri goat is soft and it is woven into fine shawls called pashmina shawls, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी ये गोट है उससे जो ऊल मिलता है तो वो क्या होता है, सॉफ्ट होता है। कश्मीरी गोट जो है उससे जो ऊल मिलता है वो क्या होता है, सॉफ्ट टाइप का होता है। और इससे हमें शॉल बनाई जाती है। हम किस लिए यूज़ करते हैं उसे, शॉल बनाने के लिए। और उस शॉल को क्या नाम दिया गया है, पश्मीना शॉल्स, ये क्या है उसका नाम है। और ये कहाँ पे बनता है, कश्मीर में। और किससे बनता है, कश्मीरी गोट से ही लिया जाता है, क्योंकि उसके जो हेयर से वो बेहद ही सॉफ्ट होते हैं, जिसके कारण वो यूज़ होता है, ठीक है। आपके घर में शाल होगी तो उस शॉल को आप देखिए, उस शॉल का जो स्ट्रक्चर है वो काफ़ी सॉफ्ट होता है और आपका जो स्वेटर रहेगा उसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा हार्ड होता है, ठीक है। तो वो डिफरेंस इजीली आपको मालूम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये कश्मीरी गोट भी दिखाई गई है, ठीक है। पहली वाली बकरी कौन सी है, वो पहली वाली जो बकरी है वो, वो कौन सी है, पहली वाली बकरी है किसके बारे में प्रेजेंट है वो, ये है अंगोरा गोट। और ये जो चौथा वाला पिक्चर है वो किसका है, कश्मीरी गोट का है। तो डिफरेंस ध्यान में रखिए, अंगोरा गोट और कश्मीरी गोट जो है वो दोनों एक अलग तरह के animals है जो अलग तरह का वूल क्या करती है, हमें प्रोवाइड करती है, ठीक है। उसके बाद the fur on the body of camels is also used as a wool, यानी कि ऊँट जो है, ऊँट के ऊपर भी एक फर रहता है जिसको भी हम क्या कर सकते हैं, एज अ वूल यूज़ कर सकते हैं। आप कहेंगे कि ऊँट तो गर्मी के इलाके में रहता है तो उसके ऊपर ये वूल क्यों होता है, तो यहाँ पे उल्टा फंक्शन है कि ऊँट का जो बेसिक फंक्शन है वो क्या है कि उसके बॉडी की जो हीट है वो बाहर नहीं जानी चाहिए, इसलिए वो क्या करता है, इस तरह का जो फर है वो मेंटेन करता है, ठीक है। तो यहाँ पे कैमल भी दिखाया गया है पिक्चर में, उसे तो आपको स, आप सबने देखा होगा कैसा दिखता है ये आपको पता है, ठीक है। उसके बाद llama and alpaca found in South America also yield wool. अब ये हमारे देश के बाहर के animals हैं, ठीक है, हमारे देश के कैमल तक है, लेकिन ये लामा और अल्पाका ये जो दो animals है वो हमारे यहाँ नहीं पाए जाते हैं। वो कहाँ पे पाए जाते हैं, They are found in a South America, यानी कहाँ पे मिलते हैं वो? साउथ अमेरिका में मिलते हैं, जो भी हमें एक वूल प्रोवाइड करते हैं। अगर उसका पिक्चर आपको देखना है तो यहाँ पे पिक्चर दिया हुआ है। लामा का पिक्चर जो है वो ये सेकंड नंबर का है, और अल्पाका का अगर पिक्चर देखेंगे तो वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। ये क्या है? अल्पाका। इन सब एनिमल्स का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए बेहद सारे बाल प्रेजेंट है, जो किस लिए यूज़ किए जाते हैं? वूल बनाने के लिए क्या किए जाते हैं? यूज़ किए जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये सारे एनिमल्स हैं जिससे हमें वूल क्या होता है, ऑब्टेन होता है। तो इस लेक्चर में इतना ही जनरल डिस्क्रिप्शन हमने किया है कि वूल कैसे मिलता है, किस एनिमल से मिलता है, ये हमने देखा है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या देखने वाले हैं, इस वूल को प्रोसेस कैसे किया जाता है। ऐसा नहीं है कि इस एनिमल से उसे निकाल के सीधा हम पहनने के लिए यूज़ कर सकते हैं। पहनने से पहले हमें उसके ऊपर क्या करना पड़ता है, बहुत सारे प्रोसेसेस कैरी आउट किए जाते हैं। अगर आप देखेंगे, आप जो स्वेटर्स यूज़ करते हैं डिफरेंट कलर्स के होते हैं, तो वो कैसे ऑब्टेन होते हैं, तो उसकी डिटेल्ड प्रोसेस हमें नेक्स्ट लेक्चर में देखनी है। तो अब तक के लिए इतना ही। तो इस एनिमल्स के बारे में इतना ही, आगे हम देखेंगे कि उसके ऊपर प्रोसेस कैसा, कैसे होता है। ठीक है, thanks for watching the video. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, subscribe and share our page so you can get the updates in the future. Again thanks for watching the video. Have a nice day.